Hello everyone, welcome to technical inclined plus. तो आज की इस वीडियो में fluid mechanics में reheology of the fluids को देखने वाले हैं। इसमें देखेंगे reheology of fluids होता क्या है, फ्लूइड्स का क्लासिफिकेशन किस बेस पे किया जाता है, क्या क्या होता है, किस टाइप का फ्लूइड होता है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। reheology of the fluids क्या होता है? Branch of the science which deals the behaviour of fluids, तो हम कहते हैं reheology of fluids. Science के वो ब्रांच जो फ्लूइड्स के बिहेवियर्स को लेकर के डील करती है, ओके, उसे reheology of fluids बोलते हैं। अगर हम फ्लूइड्स का क्लासिफिकेशन करेंगे तो देखते हैं किस किस टाइप के फ्लूइड्स होने वाले हैं। reheology मीन्स क्लासिफिकेशन ही होता है फ्लूइड्स का, जैसे हम फ्लूइड्स के बिहेवियर को लेकर के बात करते हैं। ओके, तो हम देखें क्लासिफिकेशन ऑफ फ्लूइड्स में फ्लूइड्स किस किस टाइप के होते हैं। तो पहला फ्लूइड मिलेगा आपको आइडियल फ्लूइड, दूसरा होता है रियल फ्लूइड और एक होता है न्यूटोनियन फ्लूइड। ओके, फिर आएगा नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड, फिर आएगा Bingham plastic and Herschel Bulkley fluid क्या होता है, और thixotropic एंड रियोपैक्टिक फ्लूइड्स क्या क्या होते हैं, इनके बारे में हम डिटेल्ड डिस्कस करने वाले हैं। ओके, पहला फ्लूइड देखेंगे आइडियल फ्लूइड। आइडियल फ्लूइड देखने वाले हैं। ओके, तो पहले तो हमें एक बात ध्यान रहे कि ideal gas is not an ideal fluid. Ideal gas ideal fluid नहीं होती। जैसा कि हम देखते हैं कि फ्लूइड की कैटेगरी में लिक्विड और गैसेस दोनों को लिया जाता है, लेकिन आइडियल गैस आइडियल फ्लूइड नहीं होती है। ओके, तो हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि आइडियल फ्लूइड्स की प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं। आइडियल फ्लूइड्स इन इनविस्किड होते हैं, मतलब विस्कोसिटी जीरो होती है। ओके, इनविस्किड मतलब viscosity zero. Okay, ideal fluids are incompressible, no shear stress, इनमें विस्कोसिटी जीरो होती है, म्यू इक्वल टू जीरो होता है। एंड एंड जब यहाँ पे म्यू जीरो हो रहा है तो हम न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी जानते हैं, tau equal to mu d upon d y. जब म्यू जीरो होगा तो यहाँ से टाउ भी जीरो हो जाएगा। टाउ जीरो इसका मतलब शियर स्ट्रेस इसमें नहीं है। ओके, नॉन विस्कस होता है, इसमें सरफेस टेंशन भी नहीं होता है। आइडियल फ्लूइड्स में सरफेस टेंशन भी नहीं होता है। नो रेजिस्टेंस ऑफ फ्लो मतलब विस्कोसिटी जीरो है। Flow of fluid will occur in finite time, constant normal stress लगता है, इसमें कोई भी एक्सटर्नल फोर्स की ज़रूरत नहीं होती required to the flow of ideal fluids. Okay, तो अगर हम आइडियल फ्लूइड्स की अगर हम देखें विस्कोसिटी, ओके, यहाँ पे शियर स्ट्रेस और strain rate d theta upon d t का अगर हम यहाँ पे डायग्राम लेंगे तो हम यहाँ पे देखने देखने वाले कि टाउ इक्वल टू जीरो, तो टाउ इक्वल टू जीरो इस पॉइंट पे मिलने वाला, तो ये ये वाली जो एक्सिस है वो आइडियल फ्लूइड को रिप्रेजेंट। ओके, और ये वाली एक्सिस जो है आइडियल फ्लूइड को बता रही है। ओके, अब हम बात करने वाले रियल फ्लूइड्स को लेकर के रियल फ्लूइड्स क्या होते हैं। Real fluids are incompressible, ideal fluids भी इनकम्प्रेसिबल हुआ करते थे, रियल फ्लूइड भी इनकम्प्रेसिबल होते हैं, और बट वहाँ पे शियर स्ट्रेस जीरो होने वाली थी, यहाँ पे ज़ीरो नहीं होती, small amount of shear stress contain रहता है। ओके, हम बात करने वाले नॉन न्यूटन फ्लूइड, नहीं नॉन न्यूटन फ्लूइड से पहले आएगा न्यूटोनियन फ्लूइड। ये न्यूटोनियन फ्लूइड जो होता है ये क्या होता है? न्यूटन फ्लूइड वो फ्लूइड होते हैं जो न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी को वो भी करते हैं। Okay, Newton's law of viscosity क्या होता था? Tau proportional to d theta upon d t. Shear stress is directly proportional to the rate of rate of shear strain या स्ट्रेन रेट को कह सकते हैं, स्ट्रेन रेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता था। ठीक है, अब यहाँ से टाउ इक्वल टू आएगा mu d theta upon d t, या बोल सकते हैं tau equal to mu d U upon d y. Okay, तो हम यहाँ से अगर म्यू को लेते थे तो tau upon d U upon d y मिलेगा। ओके, तो अगर हम इसकी comparing y equal to m x से करेंगे तो m equal to the slope होता था, ठीक है, m होता था स्लोप, तब यहाँ पे म्यू स्लोप होने वाला है, म्यू यहाँ पे स्लोप होने वाला है, ओके, ठीक है। ये किसका स्लोप होने वाला है? ये जो शियर स्ट्रेस और रेट ऑफ शियर स्ट्रेन का जो ग्राफ होने वाला है, इसका स्लोप म्यू होता है। ओके, तो ये जो एक्सिस है, ये जो लाइन है, ये लाइन न्यूटोनियन फ्लूइड को बता रही है, न्यूटोनियन फ्लूइड को बता रही है। अब हम बात करें कि न्यूटोनियन फ्लूइड कौन कौन से फ्लूइड्स होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। वैसे अभी हमने इसका डायग्राम तो देख ही चुके हैं। ये जो बनेगा ये टाउ रहेगा, ये d theta upon d t रहेगा, और ये जो फ्लूइड बनने वाला है, ये जो लाइन जाएगी ये बताएगी न्यूटोनियन फ्लूइड को। ओके, तो हम एग्जाम्पल इसके देखने वाले हैं। न्यूटोनियन फ्लूइड से एग्जाम्पल क्या क्या होते हैं, तो इसमें हम देखेंगे कि न्यूटोनियन फ्लूइड में एयर आता है, air is the Newtonian fluid, water is the Newtonian fluid, और petrol, glycerine and kerosene are the Newtonian fluids, ठीक है। चलिए देखते हैं, एयर, वाटर, पेट्रोल, ग्लिसरीन और केरोसिन, ये सभी न्यूटोनियन फ्लूइड्स होते हैं। अब हम आते हैं नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड की तरफ मूव करें। नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड्स क्या होते हैं? ये वो फ्लूइड्स होते हैं जो न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी को ओबे नहीं करते हैं। जो Newton's law of viscosity, non Newtonian fluid जो होता है ये नॉन लीनियर रिलेशनशिप को दिखाता है फ्लूइड्स की।
देखें वो नहीं।
ओके, और यहाँ पे ये नॉन न्यूटन फ्लूइड जैसा कि नेम से डिफाइन कर रहा है, न्यूटन्स लॉ को ओबे नहीं कर रहा होगा, ठीक है। तब यहाँ पे ये जो है M d upon d by to the power n, कुछ ये रिलेशनशिप को अप्लाई होने वाला है इसमें, ठीक है। M is the consistency index, जिसको बोलते हैं गाढ़ापन, N is the flow index. Okay, तो हम इसमें बोलने वाले हैं अगर एन की वैल्यू कुछ इस टाइप से ग्रेटर देन वन है तब कौन सा फ्लूइड होगा, अगर एन की वैल्यू लेस देन वन है तब कौन सा फ्लूइड होगा। ओके, हम देखेंगे if n is greater than one then fluid होगा आपका shear thickening fluid, dilatant fluid, और n is less than one तो अपना फ्लूइड होगा सूडोप्लास्टिक फ्लूइड या शेयर थिनिंग फ्लूइड। तो हम डायलेटेंट फ्लूइड्स कौन कौन से फ्लूइड्स होते हैं और सूडो प्लास्टिक फ्लूइड्स में कौन कौन से फ्लूइड्स आते हैं, आइए देखते हैं। जो अपना डायलेटेंट फ्लूइड रहेगा, इसके एग्जाम्पल में हम कुछ फ्लूइड्स को देखेंगे, जैसे butter, rice starch, honey, aqueous concentration solution of the sugar. Aqueous concentration solution of the sugar को हम हिंदी में शरबत बोल सकते हैं। ओके, हनी को हम शहद बोल सकते हैं, शहद होता है, और राइस स्टार्च और बटर तो हम जानते ही हैं। ये डायलेटेंट फ्लूइड की कैटेगरी में आते हैं, इसे शियर थिकिंग फ्लूइड्स बोलते हैं। अगर हम बात करें कि सूडो प्लास्टिक फ्लूइड, तो इस कैटेगरी में कौन कौन से फ्लूइड्स आने वाले हैं, तो सूडो प्लास्टिक फ्लूइड्स की कैटेगरी में आएगा ब्लड, अपना ब्लड आएगा सूडो प्लास्टिक कैटेगरी में, केचप आता है, केचप, ओके, और यहाँ पे मिलने वाला रबड़ सोल्यूशन और सिरप्स, जो सिरप्स इस्तेमाल होते हैं डिसीजन में, ठीक है, जो पेशेंट्स जो पेशेंट लोग जो होते हैं जो सिरप पीते हैं, ठीक है, हम लोगों ने भी कभी पिया होगा, तो सिरप होता है, ये भी सूडो प्लास्टिक फ्लूइड्स में आता है। इन्हें बोलते हैं शियर थिनिंग फ्लूइड। ओके, ये होते हैं शियर थिनिंग फ्लूइड्स। तो डायलेटेंट फ्लूइड्स में जैसे आपको हम बता चुके हैं कि डायलेटेंट फ्लूइड्स में butter, rice starch, honey, aqueous concentration of the solution, ये सब आते हैं। ये शियर थिकिंग को अगर हम बाय एग्जांपल अगर देखें तो वह शियर थिकिंग होता क्या है, ठीक है। अगर हम आ, इसको फ्लूइड्स को मिलाते जाएंगे मिलाते जाएंगे तो इसकी विस्कोसिटी समय के साथ बढ़ जाती है। जैसे कि हम शहद को देखें तो शहद को अगर हम रख देंगे थोड़ी देर के लिए, अगर हम उसको आ, उसमें कुछ हलचल करते रहेंगे तो कुछ समय बाद हम उसमें देखेंगे कि उसकी जो है विस्कोसिटी बढ़ जाती है, थिक हो जाता है, थिक टाइप का। अगर बटर को भी देखें, बटर भी शियर थिकिंग होता है, ओके, बटर भी ठंड में जम जाता है। और sugar aqueous concentration solution of the sugar को अगर हम देखेंगे, जैसे हम चीनी ज़्यादा मिलाते जाते हैं वाटर में, अपना उतना ही गाढ़ा होता चला जाता है। उनको सूडो प्लास्टिक जैसे शियर थिनिंग फ्लूइड, जैसे उसमें शियर स्ट्रेस लगती है वो पतला होता जाता है, जैसे nail polish nail polish syrup होता है, जितना हम उसे हिलाएंगे उतना पतला होता चला जाएगा। ओके, हाँ, तो तो सूडो प्लास्टिक में हम कुछ देखने वाले हैं। अगर हम इसका फ्लो बढ़ाते हैं, अगर फ्लो अपना इंक्रीज़ करने वाला है तो क्या क्या डिक्रीज होगा। अगर हमारा फ्लो इंक्रीज होता है तो एपेरेंट विस्कोसिटी डिक्रीज होगी, विस्कोसिटी डिक्रीज होगी, शियर स्ट्रेस डिक्रीज होगी, रेजिस्टेंस ऑफ फ्लो, कुल मिला के एक ही चीज़ है।
विस्कोसिटी से ही शियर स्ट्रेस है, विस्कोसिटी से ही रेजिस्टेंस ऑफ फ्लो है, और अपेरेंट विस्कोसिटी तो विस्कोसिटी होती है, लेकिन अगर फ्लो बढ़ेगा तो ये सब चीज़ें कम होने वाली हैं। ये किसमें, शियर थिनिंग फ्लूइड्स में। ओके, तो हम एक डायग्राम देखते हैं। अगर अपना एन ग्रेटर देन वन है, ठीक है, तो होगा डायलेटेंट फ्लूइड। तो डायलेटेंट फ्लूइड का डायग्राम क्या बनने वाला है, तो डायलेटेंट फ्लूइड का डायग्राम कुछ इस टाइप का बनेगा, जिसे बोलते हैं शियर थिनिंग फ्लूइड। ये कुछ इस तरह से जाने वाला है। और जब हम शियर थिनिंग फ्लूइड्स की बात करें तो वो कुछ इस तरह से बनने वाला है। ये सूडोप्लास्टिक फ्लूइड होता है, ठीक है, और ये डायलेटेंट फ्लूइड होता है। अगर न्यूटोनियन फ्लूइड की बात करते हैं, ये लीनियर रिलेशनशिप दिखाता है, ये न्यूटोनियन फ्लूइड्स होता है, ठीक है, और ये डायलेटेंट फ्लूइड हो जाएगा, और ये हो जाएगा आपका सूडोप्लास्टिक। और अगर यहाँ से देखा जाए, ये लीनियर रिलेशनशिप जो दिखा रहा है वो न्यूटोनियन फ्लूइड, जो नॉन लीनियर से नॉन लीनियर रिलेशनशिप दिखा रहा है वो नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड्स होता है। हम इनको अच्छी तरह से डिस्कस कर चुके हैं। अब हम बढ़ने वाले हैं Bingham plastic and the Herschel Bulkley fluid. तो बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड्स, जैसे एग्जांपल हम टूथपेस्ट देख सकते हैं। टूथपेस्ट में टूथपेस्ट में जो है पेस्ट भरा रहता है, ऐसे फ्लो नहीं होने लगता है। जब हम उसमें इनिशियल शियर स्ट्रेस लगाते हैं, अप्लाई करते हैं, तभी उसमें फ्लूइड फ्लो होता है, ठीक है। उसमें कह सकते हैं बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड वो फ्लूइड है जिसमें इनिशियल शियर स्ट्रेस रिक्वायर्ड होती है। तो हम देखने वाले इसका इक्वेशन क्या होने वाला है, तो tau equal to tau by initial yield stress required M d U upon D y to the power n. Okay, ये इक्वेशन इसके लिए होती है। अगर हम यहाँ पे m को कंसिस्टेंसी को विस्कोसिटी के बराबर कर देते हैं और n की वैल्यू वन कर देते हैं, तब ये फ्लूइड जो आएगा अपना आइडियल बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड कहलाता है। तब इसका डायग्राम किस तरह से बनने वाला है, ओके, तो ये तो अपना रहेगा टाउ या म्यू कह सकते हो, ये अपना d theta upon d t रहेगा, रेट ऑफ शियर स्ट्रेन रहेगा, ठीक है। इनिशियल शियर स्ट्रेस मतलब ये एक इंटरसेप्ट इसमें रिक्वायर्ड होता है, जो इंटरसेप्ट रिक्वायर्ड होता है ये इंटरसेप्ट आप देख रहे होंगे, ये कांस्टेंट विस्कोसिटी को दिखा रहा है, यहाँ पे विस्कोसिटी कांस्टेंट है। अब इसके बाद जो है अगर सूडो वो Bingham ideal Bingham plastic fluid है तब इसकी रिलेशनशिप कुछ ये होने वाली है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एन की वैल्यू जो है, यहाँ पे एन की वैल्यू है वन और viscosity equal to the M consistency जो है वो म्यू के बराबर रहने वाली है। तो यहाँ पे बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड कुछ नहीं, डायरेक्ट हम इस तरह से बनाएंगे और ये बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड को दिखाता है। अगर हम हर्शल बल्कले फ्लूइड की बात करते हैं, यहाँ पे एन होता है कुछ इस टाइप का, ठीक है, N is the less than one, जब यहाँ पे एन लेस देन वन होता है तो ये जो कुछ इस टाइप का फ्लूइड बनने वाला है, ये फ्लूइड ये हर्शल बैकले फ्लूइड को दिखाता है, ये लाइन हर्शल बैकले फ्लूइड होती है, ठीक है। अब हम इसमें हर्शल बैकले फ्लूइड या बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड की बात करें, किसी भी तरह का जो पेस्ट होता है, जैसे कि क्रीम्स हम मान लेते हैं, क्रीम्स होती है, टूथपेस्ट होता है, ये सब बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड में आते हैं क्योंकि इसमें इनिशियल शियर स्ट्रेस रिक्वायर्ड होती है। अगर बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड्स में अगर हम बात करें कि कुछ और एग्जांपल्स को, एक तो हो जाएगा अपना टूथपेस्ट, दूसरे बात करें सीवेज हो जाता है, ओके। हम बात करते हैं मड हो जाता है, मड भी एक तरह का बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड्स होता है, मड। और अपना स्लज जो होता है, स्लज और जैम, ये आइडियल बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड्स होते हैं। स्लज है, जैम है, टूथपेस्ट है, सीवेज है, ओके। अब हम कुछ यहाँ पे ये डायग्राम देखने वाले हैं कि इसमें क्या क्या था, ठीक है। जैसे कि अभी हमने न्यूटोनियन फ्लूइड पढ़ा था, ये टाउ था इधर और ये रेट ऑफ शियर स्ट्रेंथ था। और जब हमने न्यूटोनियन फ्लूइड पढ़ा था तो इसका कुछ ये डायग्राम होने वाला है। नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड पढ़ा था तो कुछ इसका ये डायग्राम होने वाला है। ये होगा pseudo plastic fluid. Dilatant fluid देखने वाले हैं तो कुछ ये डायलेटेंट फ्लूइड होगा, ये सूडो प्लास्टिक, ये डायलेटेंट फ्लूइड होगा, ये न्यूटोनियन फ्लूइड होगा। और अगर हम आइडियल बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड की बात करें, एक इंटरसेप्ट देंगे, डायरेक्ट ऊपर लाइन ड्रा कर देंगे, ये आइडियल बिंघम प्लास्टिक फ्लूइड होगा। और इसके ऊपर से अगर कुछ ये एक डायग्राम बना दिया जाएगा तो ये वो जो होता है अपना हर्शल बैकले फ्लूइड को दिखाएगा। हर्शल बैकले फ्लूइड को सूडो प्लास्टिक बिंघम फ्लूइड से बोलते हैं। तो जैसा कि अभी हमने न्यूटोनियन नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड को कुछ इस तरह से दिखाया था, इस तरह से दिखाया था। अगर हम इस डायग्राम को उस तरह से ना दिखा के हम कुछ ये बना दें, ये कौन सा फ्लूइड होने वाला है, तो बताइए कौन सा फ्लूइड होगा। अगर हम बता दें ये कौन सा फ्लूइड होने वाला है और ये कौन सा फ्लूइड होने वाला है, तो ये अपना सूडो प्लास्टिक फ्लूइड रहेगा, ठीक है। और ये अपना डायलेटेंट फ्लूइड रहेगा। इधर n is greater than one, इधर n is less than one. तो यहाँ पे हमें किस तरह से इसे पहचानना है वो देखना है कि यहाँ पे ये नाइन्टी डिग्री मिल रहा है और यहाँ पे ये ज़ीरो हो रहा है, ओके। और यहाँ पे ज़ीरो मिल रहा है, यहाँ पे नाइन्टी होने वाला है। हम यहाँ पे एंगल से पहचान सकते हैं, लेकिन बट हमें ऑब्जेक्टिव्स में कभी कभी इस टाइप का मिलता है डायग्राम, कहीं ये डायग्राम मिलेगा या कहीं कुछ ये डायग्राम मिलेगा या हमें कहीं कुछ ये डायग्राम मिलेगा। तो इस तरह से हमें फ्लूइड्स की कैटेगरी को बताना होगा, ओके। आज अब हम नेक्स्ट बढ़ने वाले हैं Thixotropic and the rheopectic fluids. Okay, thixotropic and the rheopectic fluids को पढ़ने के लिए हमें इससे पहले एपेरेंट विस्कोसिटी के कंसेप्ट को समझना होगा। एपेरेंट विस्कोसिटी क्या होता है? एपेरेंट विस्कोसिटी डायरेक्टली डायरेक्टली अपने जो डायनामिक विस्कोसिटी होता है सेम उसी की तरह होता है, mu apparent equal to tau upon rate of shear strain d theta upon d t. Okay, और अगर हम बात करें कि एपेरेंट न्यूटोनियन फ्लूइड्स के लिए, जो न्यूटोनियन फ्लूइड्स होते हैं उनके लिए apparent viscosity equal to the equal to the dynamic viscosity होता है। ठीक है, म्यू एपेरेंट डायरेक्ट म्यू के बराबर हो जाता है न्यूटोनियन फ्लूइड्स में। अगर हम नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड्स की बात करते हैं तो वहाँ पे apparent viscosity will change with rate of shear strain. Okay, non Newtonian fluids में एपेरेंट विस्कोसिटी चेंज होती रहती है, बट न्यूटोनियन फ्लूइड्स की बात करें तो इसमें कुछ कांस्टेंट ये रहता है। ओके, और इसमें नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड में कुछ ये डायग्राम जाएगा, ये डायग्राम जाएगा, इसमें चेंज होती रहती है with the rate of shear strain. अब हम बात करने वाले थिक्सोट्रोपिक फ्लूइड्स और रियोपेक्टिक फ्लूइड्स। यहाँ पे हम देखेंगे कि if the viscosity of fluids increase with respect to time called the rheopectic fluids. कुछ फ्लूइड्स ऐसे होते हैं जिनकी विस्कोसिटी टाइम के साथ बढ़ जाती है, उन्हें थिक उन्हें रियोपेक्टिक फ्लूइड्स बोला जाता है। और कुछ ऐसे फ्लूइड्स होते हैं जिनकी विस्कोसिटी टाइम के साथ घट जाती है, डिक्रीज हो जाती है, उसे थिक्सोट्रोपिक फ्लूइड्स बोला जाता है। तो चलिए देखते हैं इनका कुछ डायग्राम किस तरह से होने वाला है। ओके, तो आप देख सकते हैं ये थिक्सोट्रोपिक फ्लूइड्स को दिखा रहा है। ये देखिए कि ये कुछ डायग्राम ये जा रहा है और इसकी विस्कोसिटी पहले तो बढ़ी थी लेकिन समय के साथ इसकी विस्कोसिटी डिक्रीज हो रही है। ओके, ये देखिए डिक्रीज हो रही है। और रियोपेक्टिक फ्लूइड्स की अगर बात करें, रियोपेक्टिक फ्लूइड्स की viscosity with respect to time increase होती है। तो अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो इसके एग्जाम्पल में अगर हम इंक देखते हैं इंक देखते हैं अगर हम इंक को रखा हुआ छोड़ देते हैं, अपने पेन देखते हैं, पेन की इंक देखते हैं, कुछ समय के बाद उसकी इंक जम जाती है, उसकी विस्कोसिटी बढ़ जाती है। ठीक है, तो इंक जो है एक तरह का रियोपेक्टिक फ्लूइड्स की कैटेगरी में आएगा। ओके, तो यहाँ पर हमने आज की वीडियो में देखा है कि ideal fluids, real fluids, Newtonian fluids, non Newtonian fluids में हमने कुछ दो टाइप के फ्लूइड्स को देखा था, डायलेटेंट फ्लूइड्स जिसे बोलते थे शियर थिकिंग फ्लूइड्स और pseudo plastic fluids, shear thinning fluids को देखा था। और हमने बिंघम प्लास्टिक और हर्शल बैकले फ्लूइड्स को भी यहाँ पे डिस्कस किया है। और थिक्सोट्रोपिक और रियोपेक्टिक फ्लूइड्स को हमने बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे डिस्क्राइब किया है। ओके, एक बार इसका ओवरव्यू हम देख लेते हैं कि हमने अगर हम आपके लिए कुछ भी डायग्राम देने वाले हैं, इनसे हम देखेंगे कि कौन सा फ्लूइड किस कैटेगरी में आता है। ओके, चलिए देखते हैं। अगर कुछ डायग्राम टाउ और d theta upon d t का कुछ इस तरह से डायग्राम बना हुआ है तो ये कौन सा फ्लूइड होने वाला है? ये आइडियल फ्लूइड होने वाला है। ओके, अगर डायग्राम ने कुछ इस तरह से बनाया और ये लाइन ड्रा कर दी तो ये कौन सा फ्लूइड होने वाला है? ये आइडियल Bingham प्लास्टिक फ्लूइड होने वाला है। अगर हमने ये डायग्राम कुछ इस टाइप का बना दिया तो न्यूटोनियन फ्लूइड होगा, क्योंकि linear relationship of tau and d theta upon d t को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर हमने कोई फ्लूइड इस तरह का बना दिया तो ये रहेगा अपना नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड, क्योंकि ये नॉन लीनियर रिलेशनशिप को दिखा रहा है, बट ये डायलेटेंट फ्लूइड की कैटेगरी में आएगा। यहाँ पे n is greater than one है। ओके, अगर हम कुछ ये वाला फ्लूइड देख रहे हैं तो ये सूडो प्लास्टिक फ्लूइड आएगा, इसमें n is less than one है। ओके, अगर हमने कोई डायग्राम इस तरह से बनाया है और हमें इस तरह का डायग्राम कोई देखने को मिलता है, ये भी नॉन लीनियर रिलेशनशिप है, तो ये हर्शल बैकले फ्लूइड्स आएगा। ओके, अगर हम थिक्सोट्रोपिक और रियोपेक्टिक फ्लूइड्स की बात करते हैं, हमने कोई डायग्राम इस तरह से बनाया है और कुछ ये दिखा रहा है, ओके, तब ये रियोपेक्टिक फ्लूइड्स की कैटेगरी में आएगा। और अगर हमने कुछ ये डायग्राम इस तरह से दिखाया है, ओके, जिसकी viscosity with respect to time decrease होने वाली है, तब ये थिक्सोट्रोपिक फ्लूइड कहलाएगा। अभी हमने अच्छी तरह से thixotropic, ideal fluids, real fluids और न्यूटोनियन, नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड्स को डिस्कस किया है। ओके, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you.